इस राखी पे आपका गिफ डबल होने वाला है जब आप अपने हाथ से बनी हुई ये बढ़िया बढ़िया टेस्टी मिठाई अपने भाई को खिलाएंगे न तो यकीन मानिए एक नहीं दो दो गिफ पाएंगे सो हे गाईज वलकम बाक टू माई चानल हापी आर्स तो कैसे हैं आप लोग तो हापी आर्स में आज मैं फिर से आपके लिए एक टेस्टी इंस्टेंट और बहुत ही ज़्यादा कम इंग्रीडियंट्स के साथ बनने वाली मिठाई की रेसिपी लेके आई हों बड़े से लेकर बच्चे तक कोई भी इसको बना के तयार कर सकता है यकीन मानिए जो भी इसको खाएगा आप से जरूर पूछेगा के कैसे बनाई है तो इस फेस्टिवल सीजन पर बिल्कुल भी ये टेस्टी मिठाई की रेसिपी स्किप नहीं कीचेगा जल्दी से बनाई है और जटपट से खिलाई है और सब की तारीफ पाई है तो चलिए फिर देर के इस बात की रेसिपी स्टार्ट करते हैं अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो जल्दी से कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब और इंजोई करिए बढ़िया बढ़िया रेसिपी स्को तो चलिए फेर स्टार्ट करते हैं तो यहां पर मैंने एक कड़ाई ले लिया है जिसमें मैं आड करे हूँ दूद आप कोई भी यूज कर सकते है घर पे रखा गाए का दूद यूज कीजे फुल क्रीम दूद यूज कीजे या फिर टोन कोई भी दूद चलेगा अभी यहां पर मैंने गैस की फ्लेम को बिलकुल मीडियम किया हुआ है हमको क्या करना है इसमें आड करना है एक और इंग्रीडियन जो है शुगर तो मैं यहां पर लगभग आधा कब शुगर आड कर रहे हूँ आप घर से कोई भी कटोरी, कब, गलास ले सकते हैं मिज़मिंट के लिए जिसे आप सारे मिज़मिंट करें चीनी आड करने के बाद हमको दूद को तब तक पकाना है जब तक चीनी इसमें अच्छे से घुल नहीं जाती तो बहुत जल्दी ये घुल के तैयार हो जाएगा यहां देखिए दूद जो है बहुत अच्छे से पक गया है, चीनी बहुत अच्छे से घुल गई है अब मैं इसमें आड करे हूँ एक कप नारियल का पाउडर यानि की डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर ये एड करने के बाद आपको इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है जब दूद में हम नारियल के पाउडर को पकाते हैं तो इसमें बहुत अच्छी सौफनेस आजाती है जो की खाने में मिठाई में बहुत अच्छा फ्लेवर देती है तो नारियल पाउडर को हमको मिल्क के साथ तब तक पकाना है जब तक मिल्क पक के एक चोथा ही नहीं हो जाता तो लगबग 5 मिनिट आपको इस प्रोसेस में लगने वाले हैं अगर आप इसको मीडियम फ्लेम पे पका रहे हैं तो बस ध्यान इस चीज का दीजे कि लगदार चलाते रहे ताकि ये नीचे लगे नहीं तो ये रेखे लगबग 5 मिनिट में ही मिल्क जो है एकदम रिड्यूस हो गया है और एकदम परफेक्ट टेक्शर अब इसका हमें मिल गया है अब हमको क्या करना है लो फ्लेम पे ही मैं याँ पर आड़ कर रहे हूँ आधा कप मिल्क पाउडर जो की इस मिठाई को एकदम मावे वाला फ्लेवर देने वाला है तो बहुत अच्छे से milk powder को हमको सारे पेटर के साथ, mixture के साथ mix कर लेना है और इस stage पे हमको बस इसको लगातार चलाना है, याद रहे milk powder को हम बहुत अच्छे से mix करेंगे, अच्छे से press करते हुए देखें जिस तरह से spatula से मैं इसको press कर रहे हूं अब बारी आती है इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर देने की तो यहाँ पर मैं आड़ कर रही हूँ आधा जमश इलाइची पाउडर अगर आपको इलाइची पाउडर पसद नहीं है तो आप इसको स्किप भी घर सकते हैं कोई और फ्लेवर भी इसको दे सकते हैं और अगर आ मिक्शर एक साथ इकठा नहीं होने लगता और पैन को छोड़ने नहीं लगता तो बस आपको दो मिनिट और तीन मिनिट इसमें लगने वाले हैं फटा फट से यह बनके तयार हो जाता है तो यहाँ देखे लगबग तीन मिनिट मैंने इसको पका लिया है और मिक्शर देखे कि हम इसकी मोल्डिंग कर पाए तो इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं और हलका सा ठंडा कर लेते हैं तो तड़ा ये देखिए हमारा मिक्षर जो है वो बिल्कुल पॉफेक्टली ड्राइ हो गया है मैंने थोड़ा सा घी लिया है जिसको हम अच्छे से हैंड्स में रब कर बस मैंने एक चोटा सा पोर्शन लिया है जिसको मैंने बॉल की तरह करके और देखिए हातों की मदद से इस तरह से मैं इसको राउंड कर रहे हूं एक वील की तरह तो ये देखिए एक दम परफेक्ट शेप हमारी बन के तयार हो गई है उसके बाद आपको क्या करना है मैंन इन सारी बॉल्स को बना के तयार करते हैं घी को हातों में लगाने का में यही था कि आपका जो ये मिक्शिर है ये आपके हातों पर चिपके नहीं तो इसलिए आपको हातों पर घी जरूर लगाना है तो यहां पर देखिए मैं इन सब को पहले बना के तयार कर रही हूं इसको decorate कैसे किया है तो मैंने लिया है ये थोड़ा सा food color ये बिल्कुल optional है अगर आप चाहें तो यूज की जादवाइ स्किप भी कर सकते हैं बस finger से एक एक drop लेना है और इनको टीका कर देना है जैसे हम मंदिर में पूजा करके करते हैं तो ये एकदम रक्षाबंदन स्पेशल मिठाई हो गई तो इस तरह से देखें मैंने चोड़े चोड़े डॉट इन पर लगा दिये है साथी साथ मेरे पास थोड़े सी टूटी-फूटी रखी हुई थी तो उनको भी मैंने इसके उपर लगा दिया है आप चाहें तो ड्राइफ फूट्स के साथ भी इसको डेकोरेट कर सकते हैं बहुत सुन्दर ये लगेगा तूटी-फूटी एकदम चीप इन बेस्ट है आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगा और देखने में इनका कामबिनेशन भी बहुत ज़्यादा सुन्दर लग रहा था तो ये देखे कितनी पौफेक्ट अब ये देखने में लग रही है जो भी इसको देखेगा न वो कहे गई नहीं कि आपने ये घर पे बनाई है देखने में भी इतनी जादा सुन्दर है और खाने में तो बहुत ही जादा टेस्टी होती है तो ये लीजे हमारी मिठाई जो है बनके तैयार है तो आई होप आपको मेरी आज की ये रेसिपी पसंद आई हो अगर आपको आज की मेरी ये मिठाई की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कूल भी नहीं भूलेगा चानल पर अगर आप मेरे नहीं हैं तो चानल को कर दीजे सस्क्राइब और जल्दी जल्दी न्चॉय करिए बड़िया बड़िया रेसिपी इसको तो चलिए मिलते हैं नेक्स टाइम हापी आर्स में नई रेसिपी के साथ थांक्स फॉर वाचिंग